हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चैनल हेल्फ मेटसिन तो आज का हमारा यह वीडियो एक लॉंग इफेंड डियस, लॉंग इफेंड सीरफ और स्वीड हाइड कैपसुल के बारे में बताएगा इसके विषय में क्या फायदे हैं और यह किस काम के लिए यूज होता है और क्या-क्या फायदे हैं इसके क्या साइड इफेक्ट हैं और इसे कैसे यूज किया जाता है यह सभी बाते हम आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं इसलिए दोस्तों हमारा यह वीडियो लाश तक आप देखिएगा जिससे आपको यह सभी बाते पता चल सके तो दोस्तों आपका ज्यादा समय न लेते हुए हम आपको बताने जा रहे हैं हाइट कैसे बढ़ाई जाए तो दोस्तों आज के नए जनरेशन में बच्चों से लेक जो भी लड़के हैं उन सभी का हाइट नहीं बढ़ रहा है तो हाइट बढ़ाने के लिए हम यह मेडिसीन बता रहे हैं कैसे यूज किया जाता है जो आप देखी रहे हैं इस समय बहुत ही परशार आ रहा है इस स्पीड हाइट कैपसुल का तो इसको लोग यूज करते हैं लेकिन फिर भी नहीं बढ़ पाते हैं तो दोस्तों इसको यूज कैसे करना है इसको हम आज आपको बता रहे हैं इस कैपसुल को इस स्पीड हाइट कैपसुल को आप लाउगी फिन सीर्फ के साथ यूज करेंगे तो ज्यादा बेटर रहाएगा इस से क्या बेटर रहेगा कैपसुल सुबह दोपहर और साम तीन टाइम आप इस कैपसुल को और ये सीरफ दस एमन सुबह दोपहर साम तीन टाइम इस सीरफ को आप दीजिए continue दोस्तों 90 दिन तक आप इस प्रोडक्ट को देते रहें अपने बच्चे को जिससे वह बढ़ सके 90 दिन में आप एक दिन भी नागाना करें और अगर आपका बच्चा जो है बारा साल से बड़ा है तो आप दोस्तों इस कैपसुल को दो कैपसुल सुबह दोपहर साम तीन टाइम आपको देना होगा और इस सीरप को आपको सुबर दोपहर साम तीन टाइम देना होगा 10 ml सुबर दोपहर साम तीन टाइम इस सीरप को और इस कैट्सुल को आपको उस लड़के को देना पड़ेगा जो 12 साल से उपर है आप दोस्तों 18 साल से कम एच के लोगों के लिए ही इस प्रोड़क्ट को यूज कर सकते हैं तो दोस्तों हमारा वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद